Hello Guys, आज की वीडियो का जो टॉपिक है हमारा वो है ये Charging module TP4056 IC से बना हुआ ये Charging module. Guys ये अक्सर किसमें काम आता है ये आपने देखा होगा कि जो लाइनोन वाली Battery होती है इसको चार्ज करने के लिए अक्सर ये काम आता है। तो यार आज का जो टॉपिक है हमारा वो ये है कि आखिर हम इस मॉड्यूल की मदद से कितनी यहाँ पे ये जो लाइनोन वाली Battery है इसको एक साथ लगा के चार्ज कर सकते हैं, कितनी Battery होंगी और क्या ये जो मॉड्यूल है ये इसको चार्ज कर पाएगा या फिर नहीं, या फिर ये एक ही Battery के लिए बना हुआ है। काफ़ी सारे सवाल है हमारे सब्सक्राइबर भाइयों के, तो यार इस वीडियो में जो है सारे ही सवालों को जो है कवर करने वाला हूं और इस वीडियो को देखने के बाद आपको जो है कोई और वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आपको कुछ नई जानकारी यहाँ पे मिलने वाली है। तो चलिए वीडियो को जल्दी से कर लेते हैं स्टार्ट बिना टाइम वेस्ट किए। तो गाइस यार सबसे पहले तो मैं यहाँ पे आपको बता दूँ कि अक्सर आपने जो है ये मॉड्यूल इस तरह की केबल का यूज़ करते हुए चलाया होगा। आपको जो है ये इस तरह से कनेक्ट करनी है। कनेक्ट करने के बाद यहाँ पे आप जो है इसको अडप्टर में लगा दें, जैसे ये अडप्टर है इसमें लगा दें और अपना इसको यूज़ करना स्टार्ट कर दें, मतलब Battery को चार्ज करना स्टार्ट कर दें। तो गाइस यार आपको जो है पता होगा कि ये जो हमारा चार्जर होता है ये पाँच वोल्ट का होता है और जो जो आपकी ये लाइलॉन वाली Battery होती है ये होती है आपकी 3.7 वोल्ट की। यहाँ पे गाइस देख सकते हैं लिखा हुआ भी है यहाँ पे 3.7 वोल्ट। तो गाइस इसको Battery को चार्ज करने के लिए इसमें जो है 4.2 के अराउंड आपको यहाँ पे इसमें करंट देना पड़ता है, उसके बाद ही ये आपकी जो Battery है वो चार्ज हो पाती है। तो यार ये तो हुई हमारी ये बेसिक सी बात। अब चलिए जानते हैं कि अक्सर हम जो है इसको Battery को फुल जब तक नहीं होती है Battery, जब तक हम इसको इस Charging module में से नहीं हटाते हैं। तो इसका जो टाइमिंग होती है वो अक्सर गाइस ऐसी होती है एक से डेढ़ घंटे में ही आपकी जो है Battery, ओरिजिनल वाली Battery है ये तो लोकल है, तो इसको आपको फुल चार्ज करने के लिए एक Battery को तो आपको जो है एक से डेढ़ घंटे का यहाँ पे समय लगता है। ठीक है, ये बात तो यहाँ पे आपकी क्लियर हो गई। और मैं यहाँ पे आपको साफ-साफ ये बता दूं कि आप इस Charging module से काफ़ी सारी Battery को एक साथ चार्ज यहाँ पे कर सकते हैं। लेकिन गाइज यहाँ पे जो है आपको बहुत ही ज़्यादा टाइम लगने वाला है। पर मैं आपको जो है इसकी एक और ट्रिक बताऊंगा कि आप जिसके जिससे मदद से आप जो है जल्दी जल्दी से बहुत सारी Battery को चार्ज कर लेंगे। ठीक है, अब जानते हैं। तो गाइज आपने अक्सर देखा होगा कि जो जब भी हम Battery को पैरेलल में कनेक्ट करते हैं इस तरह से, तो आपने देखा होगा एम एच इसकी बढ़ जाती है, पर आपके यानी एम्पियर जो है इसके बढ़ जाते हैं और जो इसके यहाँ पे वोल्टेज है वो सेम रहती है। लेकिन अगर हम इसको इस तरह से सीरीज़ में कर देते हैं तो सीरीज़ में क्या होता है, इसकी जो है वोल्टेज यहाँ पे बढ़ जाती है। ठीक है, इसके जो एम एच है वो उतने ही रहते हैं, पर यहाँ पे जो वोल्टेज है इसकी वो यहाँ पे बढ़ जाती है। तो हमें जो है जब भी ये बैटरी चार्ज करनी है आपको ध्यान रखना है ये पैरेलल में ही होनी चाहिए, इस तरह से ही होनी चाहिए ये Battery. ठीक है, जब भी ये जो है अच्छे तरीके से चार्ज हो पाएंगे, वरना अगर आप इसको सीरीज़ में लगा देते हैं तो ये चार्ज नहीं होंगी, क्योंकि इनका जो है जो वोल्टेज है इनकी ये ही बहुत ही ज़्यादा हो जाएगी, जो कि ये जो मॉड्यूल है ये चार्ज यहाँ पे नहीं कर पाएगा। तो इसलिए आपको ये दोनों बैटरी को एक साथ इस तरह से कंबाइन करना है, दोनों को एक साथ यहाँ पे वायर्स कनेक्ट करके, यहाँ पे वायर्स कनेक्ट करके दोनों ज्वाइंट कर लेनी है। करने के बाद उसके आप चार्ज कर सकते हैं। तो अब इसकी जो टाइमिंग रहने वाली है वो यहाँ पे दुगनी होने वाली है। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि एक बैटरी को चार्ज करने के लिए, फुल चार्ज करने के लिए आपको एक से डेढ़ घंटा लग जाता है, तो दूसरी बैटरी को भी चार्ज करने के लिए आपको एक से डेढ़ घंटे का समय लगेगा। तो यहाँ पे जो है आपको इन दोनों को चार्ज करने के लिए, फुल चार्ज करने के लिए तीन घंटे यहाँ पे लगने वाले हैं। तो गाइस यार आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये जो मॉड्यूल है ये चार्ज तो कर देगा, लेकिन गाइस इसकी भी कुछ टाइमिंग होती है, ये दोनों को ही उस तरीके से यहाँ पे वोल्टेज नहीं दे पाएगा, बहुत ही कम कम यहाँ पे जो है इसको चार्ज करेगा ये, पर हाँ ये है कि चार्ज ज़रूर कर देगा। और मैं आपको जो है इसकी लिमिट बताऊँ अगर, तो आप जो है इसको एक साथ अगर चार्ज करते हैं तो आप इसमें जो है पाँच बैटरी लगा के छोड़ सकते हैं, जो कि यहाँ पे आपकी जो है छः से सात घंटे में आपकी पाँच से छः बैटरी जो है वो चार्ज हो जाएंगी। और अगर आप इसको वन बाय वन करके एक एक करके अगर आप यूज़ करते हैं, मतलब लगाते हैं, तो आपकी जो है ये एक से डेढ़ घंटे में फुल चार्ज हो जाएगी। ना ही इस मॉड्यूल के ऊपर लोड पड़ेगा और ना ही ये जो बैटरी है ये थोड़ी बेकार होगी। तो इसलिए गाइज आपको जब भी आप इस तरह की बैटरी चार्ज करें तो आप जो है इसको एक एक करके ही चार्ज करें। आपने अक्सर इसका अडेप्टर भी देखा होगा बना हुआ, अभी तो मेरे पास अवेलेबल है नहीं, वरना मैं आपको दिखा भी देता, वरना मैं आपको गाइस दिखा भी देता। ये जो मॉड्यूल है ये एक ही बैटरी के लिए बना होता है ज़्यादातर तो, पर इससे आप जो है काफ़ी सारी बैटरी चार्ज कर सकते हैं। इसकी जो लिमिट है वो पाँच से छः है, आप इसमें चार्ज करें बहुत अच्छी बात है, क्योंकि इसकी जो आईसी है वो भी यार फिर हीट होने होने लगती है। वो हर किसी की यही कंडीशन होती है, अगर आप उसमें ओवर चीज़ डाल देते हैं, ओवरलोड डाल देते हैं, तो वो जो है कुछ टाइम के बाद जल्दी से ख़राब हो जाती है। और गाइज़ यहाँ पे मैं जो है आपको इस मॉड्यूल की एक बात और बता दूँ जिससे आपका ये मॉड्यूल जल्दी से ख़राब नहीं होगा। वो क्या है कि अक्सर गाइज़ क्या करते हैं, सर्किट में लगा के, जैसे हमने कोई छोटा सा मिनी एम्पलीफायर बनाया छोटा, ठीक है, ब्लूटूथ वाला, तो उसमें हम क्या करते हैं, हम जो है स्पीकर को कनेक्ट कर देते हैं, चलता रहता है स्पीकर, और साथ में हम क्या करते हैं चार्जिंग को भी कनेक्ट कर देते हैं। तो गाइज़ आपको जो है बिल्कुल भी ऐसा यहाँ पे नहीं करना है, क्योंकि गाइज़ ये जो है इस पे साफ साफ वार्निंग दी जाती है। अगर आप गूगल पे भी पढ़ेंगे तो आपको गूगल पे भी मिल जाएगा देखने के लिए। आपको यहाँ पे लोड इसका डिस्कनेक्ट करना पड़ता है जब आप इसको चार्ज करते हैं, और उसके बाद आप इसको इजीली यूज़ कर सकते हैं। जब बैटरी को, जब बैटरी चार्ज हो रही हो इस मॉड्यूल से, तो आप जो है स्पीकर को ना चलाएं, उसका जो है स्विच ऑफ कर दें, और जब ये चार्ज हो जाए तो उसके बाद हटा लें आप इसको। हटाने के बाद आप इसको ईजिली यूज़ कर सकते हैं। तो गाइज़ यार ये थी आज की इंपॉर्टेंट जानकारी। अगर आपको ये अच्छी लगी हो तो यार प्लीज़ एक वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, और साथ ही साथ आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई हो, अब भी कोई सवाल है, डाउट है, तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं, वहाँ पर मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। और बाकी यार नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे बनानी है उस पे भी जल्दी से कमेंट कर दो। और यार पिछली वीडियो अगर आपने नहीं देखी है ना कि आप मोबाइल की मदद से किस तरह से फ़ैन और अपनी जो एलईडी लाइट्स होती हैं उनको किस तरह से ऑन ऑफ कर सकते हैं यहाँ पे देख, अगर आपने नहीं देखी है तो चैनल को चेकआउट करना मत भूलना, जाके उस वीडियो को देखो, लाइक करो और चैनल को भी Subscribe कर लो अगर आप नए यूज़र हो तो।
तो बस गाइज आज की वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत यहाँ पे धन्यवाद।